Assalam walaikum friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी Pani puri की पानी और आलू वाली स्टफिंग जो कलकत्ता में मिलती है, वो स्टाइल में आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और इससे पहले मैंने पूरी की वीडियो जो है वो भी अपलोड की हूँ, तो आप लोग अगर नहीं देखे तो देख लीजिए। तो अब एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें एक मुट्ठी पुदीना डालेंगे और थोड़ा सा इसमें आधी मुट्ठी के करीब कोतमीर डालेंगे और एक छोटा टुकड़ा अदरक का और छः से सात हम लहसुन की कलियां डालेंगे। और 50 ग्राम मैंने इमली को जो है भिगो के रखी थी थोड़ी देर के लिए, यानी आधा घंटे के लिए। उसके बाद हम ये भी सारा इसमें डाल के इसको पीस लेंगे। और इसमें मैं हरी मिर्ची डालना भूल गई थी, तो हरी मिर्ची भी इसमें डाल के इसको एक बार वापस से पीस लेंगे। तो हमारा मसाला जो है अच्छी तरह से पीस कर रेडी हो गया है। तो हम एक बॉल नीचे रखेंगे, उसके ऊपर इस तरह की छन्नी रख के इसको छान लेंगे और थोड़ा सा मिक्सर की बाटी में ही पानी डाल के धोकर इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से हम छान के निकाल लेंगे। तो ये Pani puri थोड़ा अलग है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी है। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा। इसको कलकत्ता में जो है पुचका के नाम से इसको बोलते हैं, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो ये अभी हमारा छान के जो है हो चुका है। अब इसमें हम बाकी के ड्राई मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच हम इसमें चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे और आधा चम्मच से भी कम इसमें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच से भी कम इसमें भुना हुआ धनिया पाउडर डालेंगे। चाट मसाला डालेंगे आधा चम्मच से भी कम हम, और नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। और एक लेमन का जूस हम इस तरह डालेंगे और लेमन को भी इसी पानी में डाल देंगे ताकि इसमें लेमन की खुशबू जो है अच्छी आए। ये जो Pani puri का जो पानी है, तो इसका जो पानी होता है बहुत तीखा और खट्टा होता है और आलू की जो स्टफिंग के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो इसको अभी काला नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो गिलास पानी डाल देंगे। और पानी डालने के बाद आप नमक थोड़ा सा चेक करके अगर आपको लगे तो नमक डालिए, मेरे को थोड़ा कम लगा तो मैं नमक भी इसमें डाल दी। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम साइड में रख देंगे। ये हमारा पानी रेडी है। अब इसकी आलू की जो स्टफिंग है वो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे तीन बड़े आलू को जो मैं बॉईल करके यहाँ पे मैश कर ली हूँ। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और नमक डालेंगे और काला चना उबला हुआ ये डालेंगे। तो ये सब डालने के बाद हम इसमें काला चना डालेंगे उबला हुआ और तली हुई हरी मिर्च डालेंगे तीन से चार। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो उस हिसाब से आप कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से एडजस्ट करें और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बड़ी प्याज को जो है बारीक काट के ये भी इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास हरा धनिया है तो वो भी आप बारीक काट के इसमें डाल सकते हैं। और इन सबको जो है अच्छे से मिक्स करने के बाद हम Pani puri की जो पूरी मैंने बनाई थी तो आप लोग वो वीडियो देख के वो भी बनाइए और उसमें भर के आराम से आप Pani puri जो है इंजॉय करें। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।